हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ व्रत में खाने वाले कस्टर्ड की रेसिपी, जिसे हम बनाने वाले हैं बिना कस्टर्ड पाउडर के। और बिना कस्टर्ड पाउडर के भी यह उतनी ही टेस्टी है। तो चलिए इसे बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है वन फोर्थ कप साबूदाना। और साबूदाना छोटा हो या बड़ा हो कोई भी चलेगा। बस इसे हमें अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेना है, जिससे कि इसके अंदर के सारे मॉइस्चर निकल जाए, या फिर इसे अच्छे से धूप में दिखा दे। हमारा केवल उद्देश्य इसका मॉइस्चर ख़त्म करना है, जिससे कि ये अच्छे से ग्राइंड हो सके। इसे हमें ज़्यादा भुनना नहीं है, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए ये हो चुका है। तो इसे निकाल के हम सबसे पहले ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हम इसे ग्राइंडर जार में डाल करके ये देखिए इस तरह से हमें बिल्कुल बारीक पाउडर फॉर्म में पीस लेना है। और साबूदाना बिल्कुल पाउडर फॉर्म में मिले, उसमें कोई भी मोटा हिस्सा ना हो, इसके लिए हम एकदम बारीक और महीन वाली छन्नी लेंगे, जिससे कि यह अच्छे से छन जाए और इसके जो मोटे हिस्से हैं वो आसानी से निकल जाए। और जो मोटे हिस्से रह जाएंगे उसे हमें फेंकना नहीं है। आप चाहे तो इसे दोबारा से ग्राइंड कर ले या फिर इसे साबूदाने की खिचड़ी या खीर बनाएंगे उसमें डाल सकते हैं। और यह देखिए यह छन चुका है और बिल्कुल थोड़े से ही इसमें मोटे-मोटे हिस्से रह गए हैं। और यह देखिए साबूदाना का बिल्कुल बारीक और महीन पाउडर बनकर तैयार है। तो बस इसी तरह का हमें पाउडर चाहिए था। तो चलिए अब इसका यूज़ हमें कैसे करना है हम देख लेते हैं। इसके लिए मैंने लिया है आधी कटोरी दूध, लगभग तीन बड़े चम्मच यह दूध है। और इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच जो साबूदाना हमने पीस करके रखा था उसे। और दूध हमें लेना है बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर वाला, ज़्यादा इसे गर्म नहीं रखना है और ना ज़्यादा ठंडा। तो इसे डाल करके दूध के साथ इसे अच्छे से मिला लेना है। और ये दूध के साथ थोड़ी सी फूल जाएगी। और ये देखिए ये थोड़ी गाढ़ी भी हो चुकी है, पहले से फूल भी चुकी है। अभी ये और थोड़ी देर फूलेगी। तो 10 मिनट इसे इसी तरह से छोड़ देंगे। और जब तक ये फूल रहा है तब तक मैंने चढ़ा दिया है पैन में एक लीटर दूध। दूध लिया है मैंने फुल फैट क्रीम, और फुल फैट क्रीम दूध लेंगे तो आपके कस्टर्ड बहुत ही अच्छे क्रीमी बनेंगे। इसके साथ ही मैंने यहाँ लिया है एक चौथाई कप चीनी। चीनी इसी टाइम पर मैं इसलिए डाल दे रही हूँ जिससे कि चीनी दूध के साथ अच्छे से मेल्ट हो जाए। और इसे कस्टर्ड वाला कलर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ चुटकी भर हल्दी। और इसका दूध में कोई फ्लेवर नहीं आएगा, केवल कलर चेंज होगा। और यदि व्रत में हल्दी खाते हो तो डालें, वरना इसकी जगह पर आप चाहें तो केसर के दो चार धागे डाल दे, इससे उसका कलर तो चेंज होगा ही, साथ में उसका फ्लेवर भी बढ़ जाएगा। और इसे डाल करके थोड़ा सा पका लेंगे दूध के साथ, जिससे कि हल्दी का कच्चापन दूर हो जाए और इसमें हल्दी का कोई फ्लेवर ना आए। और यह देखिए पाँच मिनट इसी तरह से पकाया है इसे, बिल्कुल धीमी आंच पर।
और अब इसमें डालेंगे हमने जो साबूदाने के पाउडर फुला के रखे थे दूध में उसे। और ये देखिए पहले से कितनी थिक हो चुकी है। तो बस इसे हमें डाल देना है। लेकिन इसे डालते वक्त इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि इस टाइम पर हमें गैस बंद कर देना है या फिर बिल्कुल धीमा कर देना है। बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे हम धीमी आंच पर धीरे धीरे करके पकाना है, जिससे कि साबूदाना नीचे तले में लगे ना, क्योंकि साबूदाना नीचे तले में चिपकने का चांस रहता है। इसलिए इसे कंटिन्यूस हम चलाते ही रहेंगे जिससे कि वह नीचे लगे ना। इसमें फ्लेवर के लिए मैं यहाँ डालूँगी एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर। यदि आप केसर डाल रहे हैं तो इसे डालना ज़रूरी नहीं है, और आप चाहे तो इसे बिना फ्लेवर के भी बना सकते हैं, ऐसे भी यह टेस्टी लगती है। और यह देखिए बिल्कुल लो फ्लेम पर केवल पाँच मिनट मैंने इसे अच्छे से पका लिया है और यह पहले से गाढ़ी हो चुकी है। तो बस इससे ज़्यादा हमें इसे थिक नहीं करना है, क्योंकि ठंडी होने के बाद ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। तो इसे हम निकाल लेते हैं एक कांच के बोल में और इसे सबसे पहले निकाल करके बढ़िया से ठंडा कर लेंगे और पाँच से छः घंटा इसे फ्रिज में रखेंगे, जिससे कि यह अच्छे से ठंडी हो जाए और फ्रिज में रखने से यह पहले से थोड़ी थिक भी हो जाएगी। तो चलिए अब इसे हम फ्रिज में रख लेते हैं लगभग पाँच से छः घंटा। और जब तक यह सेट हो रहा है तब तक हम इसके लिए फ्रूट्स कट कर लेते हैं। तो फ्रूट्स में मैंने लिया है अनार के दाने थोड़े से, केला, पपीता थोड़ा सा कट कर लिया है, अंगूर और लिया है आधा सेब। सभी चीज़ों को मैंने बारीक कट कर लिया है। तो फ्रूट्स तो हमारे रेडी है, चलिए हम निकाल लेते हैं। और यह देखिए केवल पाँच घंटा मैंने इसे फ्रिज में रखा है और पहले से ये काफ़ी थिक हो चुकी है। तो बस अब इसमें हम डालेंगे अपने कटे हुए सेब और जितने सारे फ्रूट्स हमने जो कट करके रखे थे उसे। फ्रूट्स आप अपने पसंद की कोई भी डाल सकते हो जो आपको पसंद हो या फिर जो इस सीज़न में आपको अवेलेबल हो। तो सारे फ्रूट्स को मैंने इसमें नहीं डाला है, थोड़ा-थोड़ा बचा लिया है, जिससे कि लास्ट में हम इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे। बस इन सभी चीज़ों को डाल करके हमें मिला लेना है। तो लीजिए तैयार है हमारे टेस्टी फलाहारी कस्टर्ड। आप इसे व्रत में खाएं या फिर ऐसे ही खाएं, ये जितनी हेल्दी है उतनी ही ज़्यादा टेस्टी भी है। और नौ दिनों का नवरात्रि में शरीर में काफ़ी वीकनेस आ जाती है, इसे खाने से यह वीकनेस को दूर करेगा। और साथ ही जब हम ठंडी ठंडी कस्टर्ड खाएंगे तो यह गर्मी में शरीर को बहुत ही राहत देगा। तो इस नवरात्रि इसे बनाएं और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ एंजॉय करें। और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। Thanks for watching my recipes.